हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। आप देख रहे हैं टुडे शेयर और आज हम डिस्कस करेंगे कि vodafone idea को लेकर वो कौन-कौन सी न्यूज़ हैं जो एक इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए। यहाँ पर गाइस कुछ बड़ी अपडेट्स निकल के सामने आ रही हैं। कुछ बड़े ब्रोकर्स ने बड़े खुलासे किए हैं, जिसके अंदर एक ब्रोकर सबसे ज़्यादा चर्चा में है। आपने ऑलरेडी न्यूज़ देख ली होगी, लेकिन फिर भी हम इसको डिटेल में समझेंगे और ये भी देखेंगे कि इन्वेस्टर और ट्रेडर किस तरह से देख रहे हैं। उस इन्वेस्टर का नाम है गोल्डमैन सैच। गोल्डमैन सैच ने भी यहाँ पर बड़े खुलासे किए हैं, तो यही देखेंगे कि भाई बेसिकली उनका क्या कहना है। अभी हाल ही में ये अपडेट आई है, फिफ्टी फिफ्टी एट मिनट हुए हैं, लगभग एक घंटे पहले की अपडेट है। मैं मनी कंट्रोल का प्रो वर्जन खोल के इस आर्टिकल को रीड करूंगा और देखूंगा कि भाई इसमें ऐसा उन्होंने क्यों बोला है कि भाई vodafone idea का जो स्टॉक है इतने परसेंट से नीचे खिसक गया है। और इंडस टावर के बारे में भी डिस्कस कर लेंगे, बिकॉज इंडस टावर भी गोल्डमैन सैच की जो रिपोर्ट आई है उसके हिसाब से इंडस टावर में भी कोई खास ग्रोथ नहीं होने वाली। तो यही समझेंगे कि भाई बेसिकली चल क्या रहा है कंपनी को लेकर और कौन-कौन सी वो अपडेट हैं जिनके ऊपर आपको नज़र रखनी चाहिए, बायर्स और सेलर्स किस तरह से इस कंपनी को देख रहे हैं, क्या वॉल्यूम चल रहा है और एनएसई और बीएसई के ऊपर किस तरह के टारगेट्स दिखाए जा रहे हैं, इन सब के ऊपर आज हम डिटेल में बात करेंगे। अभी आप इधर स्क्रीन पे देख सकते हैं मैंने मनी कंट्रोल प्रो का आर्टिकल खोला हुआ है और ये आर्टिकल 6 सितंबर 2024 का है। हेडलाइन क्लियरली इशारा करती है कि भाई vodafone idea 6% गिरा है और इसी के साथ इंडस टावर भी 2% गिरा है गोल्डमैन सैच का जो रिपोर्ट आया है उनके हिसाब से। और गोल्डमैन सैच ने खुद बोला है कि भाई हमारी रिसर्च रिपोर्ट में इन दोनों कंपनीज के भविष्य को लेकर बड़ी चिंताएं जताई जा रही हैं। अब यहाँ पर यह समझना बहुत ज़रूरी है कि भाई जब गोल्डमैन सैच जैसे पॉपुलर रिसर्च रिपोर्ट सामने आती हैं और vodafone idea जैसे स्टॉक्स में सेल यानी कि बेचने की सलाह दी जाती है तो कहीं ना कहीं, अ, एक चिंता वाला विषय बन जाता है। और यही नहीं गाइस, यहाँ पर अगर आप साइलेंटली प्राइस टारगेट देखेंगे, यानी कि अगर ये इंक्रीज़ होता है तो लगभग दो रुपये पाँच पैसे या दो रुपये दो पैसे तक ही आपको रखना चाहिए। और अगर ये स्टॉक इस परसेंट से नीचे गिरता है तो हम कह सकते हैं लगभग 83% का डाउनफॉल गोल्डमैन सैच ने इधर दिया है। अब देखो गाइस, कभी कभार ऐसा भी होता है कि न्यूज़ को सिर्फ इसलिए फैलाया जाता है ताकि भाई स्टॉक पैनिक में इन्वेस्टर सेल कर दें और उसके बाद बड़ी क्वांटिटी बाय की जाए। लेकिन यहाँ पर अभी जो सिचुएशन क्रिएट की जा रही है वो यही है कि न्यूज़ के हिसाब से स्टॉक में डाउनफॉल आ रहा है।
वहीं जो ये रिपोर्ट निकल के सामने आई है, इस रिपोर्ट में ये कहा जा रहा है कि भाई कंपनी को बहुत सारी डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ेंगी, जहां कंपनी अपने फ्री कैश फ्लो को मेंटेन नहीं कर पा रही और मार्केट के अंदर फिर से रिकवर नहीं कर पा रही। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि भाई आने वाले तीन चार सालों में vodafone idea की बाजार की जो हिस्सेदारी है 300 बेसिस पॉइंट की ओर गिरावट हो सकती है। और सबसे अच्छे हालातों में भी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सबसे अच्छे हालातों में भी अगर कंपनी का शेयर देखा जाए तो लगभग नौ रुपये तक ही जा सकता है। तो गाइज़ ये कहना बहुत ही बड़ा है कि भाई सिर्फ बहुत अच्छी कंडीशन में भी स्टॉक नौ रुपये तक ही रहेगा, तो इसी वजह से इन्वेस्टर्स में पैनिक हमें देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम बात करें इंडस टावर की, तो इंडस टावर को लेकर भी ऐसी ही कुछ बातें कही गई हैं और दो परसेंट के आसपास इंडस टावर भी गिरा है गोल्डमैन सैक्स की रिपोर्ट के हिसाब से। लेकिन यहाँ पर इस रिपोर्ट के अंदर जो इंडस टावर है उसको सेल और न्यूट्रल रहने की रेटिंग दी गई है, क्योंकि पहले जो रेटिंग थी न्यूट्रल थी, लेकिन अभी हालांकि की रिपोर्ट के हिसाब से ये जो रेटिंग है वो सेल की तरफ आ गई है। लेकिन गाइज आपको ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि पहले जो ये रेटिंग थी जब न्यूट्रल की थी उस टाइम प्राइस टारगेट 350 था, हम बात कर रहे हैं इंडस टावर की, लेकिन ये घटकर अब 220 हो चुका है। तो इंडस टावर के साथ साथ गोल्डमैन सैक्स की जो रिपोर्ट आई है वो भारतीय एयरटेल को लेकर भी खास आई है और इस रिपोर्ट के हिसाब से भी यहाँ पर भारतीय एयरटेल के बारे में काफ़ी कुछ कहा गया है। और भारतीय एयरटेल का इस रिपोर्ट के हिसाब से बोला जा रहा है कि भाई अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी, भविष्य कंपनी का अच्छा दिखाई दे रहा है। और नौ सौ रुपये का जो मूल रूप है उसको बढ़ाकर इन्होंने सत्रह सौ रुपये किया है, यानी कि भारतीय एयरटेल को एक पॉजिटिव सिग्नल देती है ये रिपोर्ट। इसी के साथ भारतीय एयरटेल के स्टॉक्स को बाय की भी रेटिंग दी गई है। तो गाइज ऐसी ही कुछ रिपोर्ट के चलते हुए जो vodafone idea का स्टॉक है बहुत ही तेज़ी से नीचे गिरा है, जो आप स्क्रीन पे देख ही सकते हैं, लगभग तेरह रुपये छब्बीस पैसे पे आ गया है। तो कंपनी का क्या कहना है इस बारे में एक बार ये भी हम जान लेते हैं, कंपनी किस तरह से इस कम देख रही है इस चीज़ को। तो आप इधर स्क्रीनर पे देख सकते हैं, मैंने vodafone idea का स्टॉक खोला हुआ है। मैं डॉक्यूमेंट्स के अंदर चलता हूँ तो सिर्फ एक दिन ही हुआ है, एक इन्वेस्टर मीटिंग कंपनी ने रखी है। इस इन्वेस्टर मीटिंग को एक बार देख लेते हैं कि बेसिकली इस इन्वेस्टर मीटिंग में क्या है। आप देख सकते हैं 4 सितंबर 2024 की ये इन्वेस्टर मीटिंग है। आज जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं तो 6 सितंबर है। और आपको बताना चाहूँगा इस जो इन्वेस्टर मीटिंग है इसका वेन्यू आपको हांगकांग के अंदर देखने को मिलेगा। हालांकि कंपनी ये बोल रही है कि भाई हम किसी भी तरह की कोई प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन लीक नहीं करेंगे इस मीटिंग के अंदर, ना ही पब्लिक करेंगे। तो कहीं ना कहीं इस मीटिंग का जो मकसद है वो यही है कि निवेशकों को एक तरह से जागरूक करना ताकि वो समझ सकें कि भाई कंपनी की रणनीति क्या है, भविष्य की योजनाएँ क्या हैं, कंपनी किस तरह से आगे प्रदर्शन करने जा रही है। तो ऐसी बातें आगे निकल के सामने आएंगी, लेकिन कंपनी यहाँ बोलती है कि हम किसी भी तरह से प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन लीक नहीं करेंगे इस बिजनेस मीटिंग में। हालांकि ये बिजनेस मीटिंग 9 सितंबर से लेकर 11 सितंबर के बिटवीन में होने वाली है, यानी कि आने वाले 2-3 दिनों बाद ये मीटिंग अरेंज होगी। मैं आपको बताना चाहूँगा इस तरह की मीटिंग से निवेशकों को यह संकेत दिया जाता है कि भाई कंपनी अपने प्रदर्शन और अपनी संभावनाओं पर निवेशकों के साथ संवाद करेगी और इन निवेशकों का विश्वास आगे बढ़ेगा, जिससे कि निवेशक का जो पोटेंशियल है वो बढ़ सकता है और वो बड़ी बाइंग इन कंपनीज में रख सकते हैं। तो फिलहाल कंपनी ने तो अपना जो मत है वो सामने रख दिया है। कंपनी का रिपोर्ट से कोई भी लेना देना नहीं है, कंपनी इन रिपोर्ट्स पे इतना गौर नहीं करती, लेकिन जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो हर रिपोर्ट्स को रीड करते हैं, चाहे वो गोल्डमैन सैक्स द्वारा लिखी गई रिपोर्ट हो या फिर किसी और बड़े इन्वेस्टर द्वारा कही गई बातें हों। जैसे कि आपको इससे पहले का भी रिकॉर्ड पता होगा कि भाई कंपनी को लगभग 73 करोड़ का जीएसटी डिमांड नोटिस मिला था, जिसमें अलग-अलग कंपनी के ऊपर ब्याज पेनल्टी शामिल थी और कह सकते हैं कि विभिन्न विभिन्न जीएसटी कार्यालयों से कंपनी के ऊपर ये जुर्माना लगाया गया था और इसमें अलग-अलग स्टेट्स के नाम निकल के सामने आए और मैंने आपके सामने वो रखा भी कि जैसे फॉर एग्जांपल नोएडा जीएसटी कार्यालय से कंपनी को 26 करोड़ का जुर्माना लगा और जो सबसे बड़ा जुर्माना था वो कोलकाता से कंपनी को लगा। तो ऐसे जुर्माने ओवरऑल कैलकुलेट किया जाए तो 73 करोड़ थे, जिससे कि कंपनी की ब्रांड रेपुटेशन और कंपनी के काम करने के तरीके या हम बोले मैनेजमेंट के ऊपर भी एक सवाल उठने लगा। ऐसी गाइज अपडेट की वजह से vodafone idea के ऊपर जो निवेशकों का विश्वास है वो भी थोड़ा सा डगमगाया। लेकिन यहाँ पर आपको ये भी समझना चाहिए कि कुछ और बड़ी रिपोर्ट्स निकल के सामने आई, जैसे कि एमएससीआई जो कि अगस्त में आपको देखने को मिलेगी। एमएससीआई के संशोधन में vodafone idea के शेयर के ऊपर ध्यान दिया गया है और अगर ये कंपनी यानी कि vodafone idea MSCI India index में शामिल किया जाएगा तो ये बहुत अच्छी उम्मीद है, क्योंकि एमएससीआई जो इंडेक्स होता है बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉन्सली आगे बढ़ता है और अगर vodafone idea को इस इंडेक्स में शामिल किया गया तो बड़े इन्वेस्टर की नज़र फिर से vodafone idea पर पड़ सकती है। दूसरा गाइज, हमें ये भी समझना चाहिए कि एजीआर का जो मुकदमा है, यानी जो एजीआर अगर कंपनी के फेवर में आता है, सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला एजीआर का कंपनी के फेवर में रखता है तो कहीं ना कहीं कंपनी में फिर से पॉजिटिविटी आ सकती है। तो इस न्यूज़ पे भी आपको नज़र बनाकर रखनी चाहिए, क्योंकि सिटी ग्रुप इस चीज़ को पहले भी बोल चुका है। सिटी ग्रुप ने क्लियर बोला है कि भाई अगर एजीआर पॉजिटिव आता है, अगर कंपनी के फेवर में आता है, तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक बाईस रुपये तक भी बढ़ सकता है। तो नज़र रखने वाली बात यही है कि भाई सुप्रीम कोर्ट किस तरह से फैसले लेता है और क्या एजीआर की रिपोर्ट हमें पॉजिटिव रिस्पॉन्स देती है इस कंपनी में या फिर नहीं। आपको बताना चाहूँगा गाइस, जो एजीआर का फैसला इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि कंपनी की जो मांगे हैं इससे कंपनी का जो कर्ज है बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो सकता है। कुछ तीन मांगे हैं, मैं पहले भी बता चुका हूं, लेकिन अब कंपनी टोटली एजीआर के ऊपर ही टिकी है। पहली जो मांग है वो है एजीआर की जो गणना है फिर से की जाए और जो गलतियां कंपनी के द्वारा की गई हैं या फिर जो सरकार के द्वारा गलतियां की गई हैं उनको ठीक किया जाए। पेनल्टी के जो कुल बकाया है उसको 50% कम किया जाए और जो पेनल्टी के ऊपर ब्याज है उसका जो रेट है उसको भी 2% के दर से कम किया जाए, जिससे कि कंपनी का ओवरऑल जो कर्ज है वो रिड्यूस होगा और कंपनी को बहुत फ़ायदे होंगे। अगर ये जो एजीआर की रिपोर्ट है कंपनी के फेवर में आती है, supreme court positive response Vodafone Idea को देता है। तो गाइज़ इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए हम ये कह सकते हैं कि भाई vodafone idea में अभी काफ़ी कुछ आना बाकी है, काफ़ी कुछ देखना बाकी है। कंपनी किस तरह से आगे इन चीज़ों को डील करती है वो भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन आपको ये समझना चाहिए कि भाई सिर्फ ये एक रिपोर्ट है और गोल्डमैन सैक्स द्वारा ये रिपोर्ट को पब्लिश किया गया है, तो इस रिपोर्ट पे हम ब्लाइंडली विश्वास नहीं कर सकते कि भाई उन्होंने जो पब्लिश कर दिया है तो पत्थर की लकीर है। मे भी हो सकता है कि ये एक आ, सोची समझी साजिश हो जिससे कि स्टॉक में डाउनफॉल लाया जाए और फिर अच्छी क्वांटिटी में बाइंग करके स्टॉक को ऊपर बढ़ाया जाए। तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन आ, मैंने आपको ये बताया कि भाई इस वजह से स्टॉक नीचे गिर रहा है। बढ़ने के भी रीजन सामने आ सकते हैं, जैसे कि एजीआर की रिपोर्ट पॉजिटिव आना, कंपनी को बड़ा ऑर्डर हाथ में लगना, या फिर भारतीय सरकार द्वारा vodafone idea को एक तरह से मर्ज कर देना बीएसएनएल के साथ, ऐसी रिपोर्ट भी आती है। तो हो सकता है कि ऐसा भी आगे हमें देखने को मिल जाए, क्योंकि सरकार का बहुत बड़ा मार्केट शेयर vodafone idea में फंसा हुआ है या फंसा हुआ है या फिर सरकार ने खुद ही हिस्सेदारी ली है, एक ही बात हम कह सकते हैं। आप समझते हैं कि भाई बेसिकली कंपनी के अंदर बायर्स और सेलर किस तरह से एक्टिव हैं और इन न्यूज़ से कितना बड़ा इम्पैक्ट पड़ रहा है। मैं एनएसई की वेबसाइट पे इधर ओपन कर देता हूँ vodafone idea, और जैसे ही मैं vodafone idea इधर सर्च करता हूँ तो मेरे सामने जो स्टॉक है खुल जाता है और ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं रिफ्रेश हो रहा है। क्लियरली नज़र आता है कि भाई vodafone idea के ऊपर एनएसई सीधा बोलता है कि भाई पिछले दो सालों से कोई प्रॉफिट कंपनी ने किया नहीं है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि आठ करोड़ के आसपास की सेल क्वांटिटी चल रही है अभी, यानी कि आठ करोड़ पिछहत्तर लाख स्टॉक्स को अभी इन्वेस्टर सेल कर रहे हैं। और बाय क्वांटिटी आप देखेंगे तो पाँच करोड़ नौ लाख के आसपास है। बायर्स कम है सेलिंग क्वांटिटी के हिसाब से, इसी वजह से स्टॉक आपको कंटिन्यूसली नीचे गिरता हुआ नज़र आ रहा है। तो अब आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम मनी कंट्रोल पे हैं और मनी कंट्रोल पे आप देख सकते हैं जो वॉल्यूम है नो डाउट 122 करोड़ का हो गया है, मैसिव वॉल्यूम ट्रेड हुआ है, लेकिन ये जो वॉल्यूम है कंपनी को डुबा ही रहा है, बिकॉज हम साफ-साफ देख सकते हैं एडवांस चार्ट में स्टॉक में बहुत बड़ा डाउनफॉल आया है जो क्लियरली नज़र भी आता है। अब गाइज आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप इसी तरह से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी एक बात बहुत क्लियर करना चाहूँगा कि किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही कोई फाइनेंशियल एडवाइस है। लेकिन अगर आप इस कंपनी से इसी तरह से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.